हेल्थ, ब्यूटी और प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। <clears throat> दोस्तों, नेचुरोपैथी में हम आज के आज के सब्जेक्ट को हमने मिंट, पुदीना इसको रखा है। दोस्तों, नेचुरोपैथी में जितना भी प्लांट्स है, जितना भी पौधा है, हर एक का अपना अपना महत्व है। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये पुदीना का पुदीना का प्लांट है। पुदीना जो अक्सर हम लोग इंडोर कल्टीवेशन में रखते हैं, अपने घर के बरामदे में लगाते हैं या कहीं भी थोड़ा सा जगह है, गमला है, उसमें भी हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आज हम पुदीना का प्रयोग हम बतला रहे हैं। पुदीने के प्रयोग को हम लोग हार्ट हेल्थ अलर्ट में भी इसको यूज़ कर सकते हैं और इसका यूज़ अक्सर हम ब्यूटी के सेंस में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आज आपको बतला रहे हैं कि अक्सर बुखार में, हर्पीज़ में बुखार के बाद चेहरे पर दाने उभरते हैं, तो दाने उभरते हैं तो उसका क्या नेचुरोपैथी में, आयुर्वेद में उसका क्या इलाज है। दोस्तों, यहाँ पे हम आपको बतलाना चाहते हैं कि ये पुदीने की पत्ती का और ये जो दिख रहा है ये ऑरेंज, इसका प्रयोग करके हमने इसका हर्पीज़ में जो बुखार आता है और वो हर्पीज़ के बाद बुखार के बाद चेहरे और होठों के आसपास पानी भरे दाने जो उभर जाते हैं, इन दानों में जलन भी महसूस होती है और इसमें रिसाव होता है पानी का, तो इन्हें कभी भी अवॉइड नहीं करें। यह साधारण दाने नहीं हैं बल्कि हर्पीज़ के लक्षण भी हो सकते हैं। तो इस बीमारी के लक्षण अगर उभर कर सामने आते हैं तो इन दानों में तेज़ दर्द होता है और इनके उभरने से पहले चेहरे पर सूजन और दर्द होता है। यह वायरस से, एक प्रकार का वायरस से होने वाली बीमारी है। यह बीमारी उन लोगों में ज़्यादा होने की संभावना रहती है जिन्हें ज़िंदगी में एक बार चिकन पॉक्स हुआ है। साधारण भाषा में मकड़ी, मसल जाना और दवा भी एलर्जी, दवा की एलर्जी भी इन्हें कहा जा सकता है। मेनली हर्पीज तीन तरह का होता है, लेकिन इनमें हर्पीज सिम्प्लेक्स जो होता है जनरली नॉर्मल है और समय पर इलाज नहीं किए जाने पर पेशेंट का स्थिति इसमें बिगड़ जाता है। और इसमें यह इरिदिया जो होता है, इसको आयुर्वेद की भाषा में बोला जाता है इरिदमा मल्टीफार्मे, बीमारी तक पहुंच जाता है। तो हर्पीज जोस्टर में चेहरे पर, इसके द्वारा हर्पीज जोस्टर में चेहरे पर लकवा का शिकायत भी हो सकता है। दोस्तों, हम घर में जो चीज़ है उसके द्वारा हम इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं और अक्सर हम ट्रीटमेंट के क्रम में ऑरेंज जो है, ये ऑरेंज को लेना है और ये पुदीना की पत्ती को लेना है। अगर आपके पास ताज़ी पुदीना की पत्ती मिलती है तो वो ठीक है, नहीं तो आप ड्राई जो पुदीना की पत्ती होती है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये पुदीना, ये आप ऑरेंज लेंगे, ऑरेंज को छिलका हटा देंगे। हटाने के बाद इसका जो है किसी भी एक इसका ये आपको ये इसका नग जो है लेके और इसमें डाल के और इसका आपको लेना है, वो रस थोड़ा सा निकाल लेंगे। ये देखिए हम रस निकाल रहे हैं यहाँ पे, ये रस निकालना है और रस निकालने के बाद इसमें पुदीना का भी डालना है। ये देखिए इसमें पुदीना और ऑरेंज का रस हमने निकाला है। तो अब ये ऑरेंज और पुदीना का रस जो है ये हर्पीज में फर्स्ट है, इसका मेडिसिनल ट्रीटमेंट है। सेकंड इसका जो कॉस्मेटिक यूज़ में होता है तो उन दानों पे अक्सर हमारा चेहरा जो है ख़राब हो जाता है, तो उन दानों के लिए हम क्या करते हैं तो इसका जो ऑरेंज का जो छिलका होता है, ये ऑरेंज का निकला हुआ छिलका है, तो इसको हम थोड़ा ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद ये स्थिति में लाएंगे, ड्राई हो जाएगा। उसके बाद ये ऑलरेडी पाउडर बनने के लिए रेडी हो जाएगा। तो इसको ड्राई करने के बाद इसका कड़क हो जाएगा और पाउडर बनाने के बाद इस पर पुदीना का जो है, ये पुदीना की पत्ती का रस इसमें से किसी रस निकालने वाला एक जो आता है मार्केट में, वो लेके आप रस निकाल लेंगे और ये पाउडर को यूज़ करेंगे। पाउडर यूज़ करने के बाद आपका जो है ये इसको चेहरे पे चेहरा साफ करके लगा लेना है और जलन को तो तत्काल आपका ये जलन को तुरंत रोक देगा। और इसका जो है संबंधित टेस्ट भी इसका जो है जेनाइटल जेनाइटल पार्ट जो है यह बहुत ही कामगार होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि यह बहुत ही।